Hello traders, welcome back to the Roy Rox Traders. तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन intraday स्टॉक, यानी मंडे के लिए कुछ बेहतरीन intraday स्टॉक जिस पे आप मंडे को intraday ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ट्रेडर्स प्रीवियस में जो फ्राइडे के सेशन के लिए जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका भी परफॉर्मेंस जानेंगे, तो वीडियो पे आप पूरा बने रहें। और अगर अभी तक ट्रेडर्स हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, आपको वहाँ निफ्टी और बैंक निफ्टी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिलता है और आपको वहाँ लाइव मार्केट अपडेट भी देखने के लिए मिलता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। तो ट्रेडर्स जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है आप उसी से जुड़े, आपको वहाँ बहुत सा फेक अकाउंट देखने के लिए मिलेगा, तो आप हमारे ऑफिशियल ही अकाउंट पे जुड़े। तो ट्रेडर्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम जान लेते हैं हमारा पेड इक्विटी ग्रुप के बारे में, जिसमें ट्रेडर्स हम फ्राइडे के सेशन में आपको डेली वहाँ तीन से चार intraday स्टॉक देते हैं। वहाँ पे दिए थे इंडिया होटल की तरफ से, जिसमें ट्रेडर्स ये स्टॉक में हमें जैकपॉट साबित देखने को मिला। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये स्टॉक में बहुत अच्छा खासा हमारा लेवल ट्रिगर हुआ था और ये स्टॉक हमारा अच्छा खासा रिटर्न भी निकाल के दिया था, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं एक मेंबर ने इंडिया होटल में लगभग चौदह हज़ार से ज़्यादा का प्रॉफिट बुक किया है। अगर ट्रेडर्स आप हमारा पेड इक्विटी ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं और एक मेंबर यहाँ पे प्रॉफिट स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, जो कि ये 400 के आसपास प्रॉफिट बुक किया है। अगर ट्रेडर्स देख सकते हैं इंडिया होटल, जो कि हमें साढ़े तीन परसेंट से भी ज़्यादा का मूव देखने के लिए मिला। और एक स्टॉक था बेल, उसमें भी हमें अच्छा खासा रिटर्न देखने के लिए मिला, जो कि लाइव मार्केट ट्रेड दिए थे। अगर ट्रेडर्स आप हमारा पेड इक्विटी ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आपको यहाँ सिर्फ one double nine per month मिल रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो व्हाट्सअप नंबर दिया गया है और अभी जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और ट्रेडर्स आप हमारा Upstox जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है उसमें भी अकाउंट ओपन कर कर आप हमारा पेड इक्विटी ग्रुप का एक्सेस ले सकते हैं, वो भी लाइफ टाइम के लिए। अगर आप इंटरेस्टेड हैं Upstox में अकाउंट बनाने के लिए तो आप हमारे व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हैं। तो बात कर लेते हैं ट्रेडर्स जो फ्राइडे के सेशन के लिए जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो फर्स्ट स्टॉक था ल्यूपिन की तरफ से, जिसमें इसमें हमें ट्रेडर्स हल्का सा गैप अप ओपनिंग देखने को मिला, बट यहाँ पे लेवल रिटेस्ट किया था। अगर आप यहाँ पे एंट्री बनाए होंगे तो ये स्टॉक में हमें देख सकते हैं बहुत अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिला, जो कि हाई बनाया लगभग 1625 के पास। तो ये स्टॉक हमारा अच्छा खासा रिटर्न देके गया, जो लगभग लगभग इसमें हमें दो परसेंट से ज़्यादा का मूव देखने के लिए मिला। अगर आप इसमें ट्रेड किए होंगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किए होंगे। तो फ्राइडे के सेशन के लिए हमारा थर्ड सेकेंड स्टॉक था मुथूट फाइनेंस की तरफ से, जिसमें ट्रेडर्स ये गैप अप ओपनिंग हुआ, बट इसमें ये लेवल के नीचे बोले थे शॉर्ट सेल पोजीशन। अगर आप यहाँ पे शॉर्ट सेल पोजीशन बनाए होंगे तो इसमें भी ट्रेडर्स हमें अच्छा खासा टारगेट देखने के लिए मिल गया, जो कि स्टॉक ने लो बनाया लगभग ये three one three zero seven के पास। तो इसमें भी अगर आप ट्रेड किए होंगे तो नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।
तो फोर्थ स्टॉक था ट्रेडर्स हमारा टाटा स्टील की तरफ से। इसमें ट्रेडर्स इस स्टॉक में यहाँ अगर आप एंट्री बनाए होंगे तो ये बार बार इसी जोन में कंसोलिडेशन कर रहा था और हाई बनाया लगभग वन फोर सेवन के पास। तो अगर ट्रेडर्स आप यहाँ पे एंट्री लिए होंगे तो इसमें आपको फर्स्ट टारगेट अचीव देखने के लिए मिल गया होगा। तो अगला intraday स्टॉक था हमारा केयान कंस्ट्रक्शन की तरफ से। इसमें भी ट्रेडर्स में ब्रेकआउट देखने को मिला और स्टॉक ने हाई बनाया लगभग टू सिक्स सेवन के पास। तो इसमें ट्रेडर्स हमें फर्स्ट टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हुआ और सेकेंड टारगेट को करीब रहा। तो अगला intraday स्टॉक था स्टार सीमेंट की तरफ से। इसमें ट्रेडर्स फर्स्ट कैंडल में जैसे एंट्री नहीं बोले थे तो इसमें हमें एक शानदार सा ब्रेकआउट देखने को मिला और ये स्टॉक हमारा जैकपॉट भी ये स्टॉक हमारा जैकपॉट भी साबित हुआ, जबकि ये हाई बनाया था उस दिन टू वन नाइन के पास। तो इसमें ट्रेडर्स सारा टारगेट अचीव देखने को मिला और ये स्टॉक हमारा जैकपॉट साबित हुआ। तो लास्ट स्टॉक था एलगी इक्विपमेंट की तरफ से, जिसमें ट्रेडर्स हम खुद लेवल फाइंड करने के लिए बोले थे। ये हमारा लास्ट लेवल में ब्रेकआउट दिखाया। अगर आप इसमें लास्ट में ट्रेड किए होंगे तो इसमें भी अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किए होंगे। अगर ट्रेडर्स आप लोग को हमारा एनालिसिस पसंद आ रहा होगा तो आप लोग हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें। तो बात कर लेते हैं ट्रेडर्स मंडे के लिए हमारा फर्स्ट स्टॉक। मंडे के लिए हमारा फर्स्ट स्टॉक हो जाएगा बर्जर पेंट की तरफ से। इसको ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो ये स्टॉक में काफ़ी ये एक ट्रेंड लाइन देख सकते हैं, जो कि ये मल्टीपल टाइम सपोर्ट लेकर ये अप ट्रेंड और जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं हायर हाई का फॉर्मेशन कर रहा है और ये सपोर्ट भी ले रहा है और यहाँ जब भी ये सपोर्ट के पास आता है तो एक अच्छा पुल बैक देखने के लिए मिलता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ट्रेडर्स यहाँ पे एक छोटा सा उस दिन एक हॉरिजॉन्टल टाइप का रेजिस्टेंस फॉर्म किया और एक अच्छा खासा पैटर्न भी फॉर्म किया है। तो ये पैटर्न का कौन सा नाम है आपको नीचे कमेंट करके बताना है। अगर ट्रेडर ये इसके ऊपर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकल जाता है तब आपको इस लेवल के ऊपर बाइंग पोजीशन बनाना है, जो कि ट्रेडर्स हमारा लेवल हो जाएगा 574 से ऊपर। फर्स्ट टारगेट 577 का, सेकेंड टारगेट 580 का और इसमें स्टॉप लॉस 574 का रखेंगे। अगर ये ब्रेकआउट करता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर्स ये ब्रेकआउट नहीं करता और यहाँ से मार्केट रेजिस्टेंस के साथ फॉल कर जाएगा तब आपको इस लेवल के नीचे शॉर्ट सेल पोजीशन बना के चल सकते हैं, जो कि लेवल होगा 570 से नीचे। तो मंडे के लिए हमारा ये फर्स्ट intraday स्टॉक हो जाएगा, तो मंडे को आप इसे ज़रूर टैग करें। तो बात कर लेते हैं मंडे के लिए हमारा सेकेंड स्टॉक। मंडे के लिए हमारा सेकेंड स्टॉक हो जाएगा टाटा मोटर की तरफ से। इसको भी ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। एक round bottom kind of pattern का ये फॉर्मेशन कर रहा है। ये पैटर्न में यही बार बार इसमें देख सकते हैं रेजिस्टेंस को रिटेस्ट किया और ये यहाँ पे देखें तो कंसोलिडेशन किया है और यहाँ पे ट्रेडर्स चांस है अगर ये breakout करता है तो आपको बाइंग पोजीशन के लिए देखने के लिए मिलता है। आपको प्रॉपर ये रेजिस्टेंस के ऊपर एक बुलिश कैंडल सस्टेन होने देना, फिर आपको यहाँ पे एंट्री बनाना है। अगर ये यहाँ पे सस्टेन नहीं होता तो ये फॉल देखने के लिए मिल सकता है, तो उस केस में आप शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं। तो इसमें ट्रेडर्स हमारा बाइंग पोजीशन में पहले लेवल हो जाएगा, breakout करेगा तब ये 9480 से ऊपर फर्स्ट टारगेट 944 का रखेंगे, सेकेंड टारगेट 948 का और इसमें स्टॉप लॉस ये रखेंगे। अगर breakout करता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ये breakout नहीं करता है, अगर शॉर्ट सेल पोजीशन ये लेवल के नीचे जाएगा तब आपको फर्स्ट कैंडल में आपको कहीं पे एंट्री नहीं बनाना है। तो ट्रेडर्स एक बात का ध्यान रखना है कि फर्स्ट कैंडल में आपको कहीं एंट्री नहीं बनाना है, फर्स्ट कैंडल को प्रॉपर क्लोज होने देना है, फिर मार्केट को बिहेवियर को पहचानते हुए तब आपको एंट्री पोजीशन बनाना है, तो आप ट्रैप से बच सकते हैं। तो इस लेवल के नीचे जाएगा तब आपको इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं, जो कि लेवल होगा 934 से नीचे, फर्स्ट टारगेट 930 का, सेकेंड टारगेट 926 का और इसमें स्टॉप लॉस 938 का रखेंगे। अगर इसके नीचे ब्रेकडाउन करता है तब आपको कल इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं। तो कल के लिए हमारा ये सेकेंड intraday स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे ज़रूर टैग करें। तो बात कर लेते हैं मंडे के लिए हमारा अगला intraday स्टॉक। मंडे के लिए हमारा थर्ड intraday स्टॉक हो जाएगा यूबीएल की तरफ से। इसको भी ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो ये भी स्टॉक में एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल रहा है। ये स्टॉक में आप एक हॉरिजॉन्टल टाइप का एक सपोर्ट देख सकते हैं। ये सपोर्ट पे यहाँ मल्टीपल टाइम सपोर्ट ले चुका है। ये कंसिडरेशन करने के बाद फिर यहाँ अप किया था, यहाँ पे देखिए फिर से सपोर्ट लिया, सेकेंड टाइम थर्ड टाइम, और यहीं पे ये सपोर्ट के पास बार बार ये आ रहा है। और ऊपर आज देखें तो ये टेन लाइन का फॉर्मेशन किया जो कि रेजिस्टेंस की तरह ये फेस भी कर रहा है। यहाँ पे भी देखे, यहाँ पे भी देखे। अगर ट्रेडर्स ये टेन लाइन के ऊपर क्लोज कर देता है तब आपको यहाँ पे एक बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा बाइंग पोजीशन में 1726 से ऊपर, फर्स्ट टारगेट 17332 का रखेंगे, सेकंड टारगेट 1738 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 1718 का रखेंगे। अगर ये breakout करके ऊपर निकलता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। और ट्रेडर्स आपको ये सपोर्ट को भी मार्क करके रखना है, अगर सपोर्ट के नीचे क्लोज कर देगा तब आपको शॉर्ट सेल पोजीशन के लिए जा सकते हैं। तो मंडे के लिए ट्रेडर्स ये हमारा थर्ड intraday स्टॉक हो जाएगा, तो मंडे को आप इसे जरूर टैग करें। तो ट्रेडर्स अब हम बात करेंगे कुछ तीन लोएस्ट प्राइस वाले स्टॉक जो को आप लोएस्ट प्राइस में आपको कल के लिए भी intraday trade कर सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स हमारा अगला यानी फोर्थ स्टॉक हो जाएगा कैस्ट्रॉल इंडिया के तरफ से। इसको ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हो रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक टेन लाइन आया है और ये मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस की तरह फेस भी कर चुका है यहाँ पे देखे। और आप नीचे एक टेन लाइन देख सकते हैं जो कि सपोर्ट की तरह फॉलो करके यहाँ पे पुल बैक दिया है। और ये देखे तो बार बार ये सपोर्ट के पास ये कंसोलिडेशन करने के बाद यहाँ पे एक अच्छा खासा बाइंग पोजीशन देखने के लिए मिला है। अगर ट्रेडर्स कल मंडे को ये breakout करके ऊपर निकल जाएगा तब आपको इस लेवल के ऊपर बाइंग पोजीशन बनाना है। तो अगर ट्रेडर्स कल ये ब्रेकआउट करके अगर आगे निकलता है तब आपको इस पोजीशन पे यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है और ये दोनों टारगेट रखना है और स्टॉप लॉस ये लेके चलना है। तो अगर ये मंडे को ब्रेकआउट करेगा तो मंडे को आप इसे ज़रूर टैग करें। तो बात कर लेते हैं मंडे के लिए हमारा अगला intraday स्टॉक। मंडे के लिए ट्रेडर्स हमारा अगला intraday स्टॉक हो जाएगा इंजीनियर्स इंडिया के तरफ से। इसमें भी ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो सेम काइंड कैस्ट्रॉल इंडिया ही का फॉर्म हो रहा है। इसमें भी एक ट्रायंगल पैटर्न भी फॉर्म हो रहा है। आप ऊपर यहाँ पे भी देख सकते हैं एक टेन लाइन आया है जो कि मल्टीपल टाइम्स रेजिस्टेंस की तरफ फेस कर रहा है और नीचे आप टेन लाइन देख सकते हैं जो कि ये सपोर्ट की तरफ फॉल कर रहा है। यहाँ पे देखिए ये हायर हाई बनाते हुए ऊपर गया और यहाँ पे एक टेन लाइन पे रेजिस्टेंस को रिटेस्ट रेजिस्टेंस फॉर्म किया। फिर यहाँ पे लोअर लो बनाते के बाद ये फिर से रेजिस्टेंस को रिटेस्ट कर रहा है और यहाँ जो एक टेन लाइन था वहीं पे ये कंसोलिडेशन करने के बाद फिर ये थोड़ा सा अप किया। देख सकते हैं दोनों में बहुत क्लोजर आ चुका, नहीं तो ये ब्रेकआउट करेगा, नहीं तो ये ब्रेकडाउन करेगा। अगर ट्रेडर्स ब्रेकआउट करेगा तब आपको इस लेवल के ऊपर बाइंग पोजीशन बना के चलना और ये दोनों टारगेट रखना और ये स्टॉप लॉस रखना है। अगर इसके नीचे ब्रेकडाउन करेगा तब आपको शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो मंडे के लिए हमारा ट्रेडर्स ये स्टॉक हो जाएगा, तो आप इसे मंडे को भी ट्रैक कर सकते हैं। तो मंडे के लिए ट्रेडर्स हमारा अगला intraday स्टॉक हो जाएगा एच एफ सी एल के तरफ से। इसको ट्रेडर्स एक टेन लाइन देखे जो कि ये मल्टीपल टाइम सपोर्ट की तरफ फॉलो कर रहा है। यहाँ पे देखे सपोर्ट लेता है, पुल बैक दिखाता है, सपोर्ट लेता है, पुल बैक दिखाता है और यहाँ पे भी देखिए यहाँ पे सपोर्ट लिया है। तो ट्रेडर्स
तो ट्रेडर्स मंडे को चांस है अगर इसके नीचे ब्रेकडाउन करता है तब आपको यहाँ पे स्टॉक में वीकनेस देखने के लिए मिलेगा और आपको शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है ये लेवल के नीचे। अगर ट्रेडर्स यहाँ से ये पुल बैक फिर से करता है तब आपको इस लेवल के ऊपर बाइंग पोजीशन बना के चलना है। तो इसमें ट्रेडर्स मंडे को हमारा दोनों केस हो जाएगा। अगर जिस भी लेवल को ये ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करता है तब आपको उसमें प्लान करना है। तो मंडे के लिए हमारा ये लास्ट intraday स्टॉक हो जाएगा, तो मंडे को आप इसे ज़रूर टैग करें। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। और टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ भी जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और ट्रेडर्स आप हमारा पेड इक्विटी ग्रुप का लाइफ टाइम एक्सेस लेना चाहते हैं तो आप दिए गए डिस्क्रिप्शन में Upstox का हमारा लिंक है, आप उसमें अकाउंट ओपन कर कर व्हाट्सएप नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, तो आपको वहाँ लाइफ टाइम एक्सेस मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।